विपक्ष का काम हर्मुद्दे पर राजनीती करना रहा है लिकिन देश की परधान मंत्री नरेंदर मोदी ने रास्टर हित को सर्भोपरी रखकर काम किया है केंदरी वित राजनीती करोना वैक्षिन पूरी तरह से सुरक्षित है और देश के बड़े नामे नोगों ने पहले दिन वैक्षिन टीका लगाने के लिए पहल की है हमीरपुर जिला में अपने निवास स्थान समीरपुर में लोगों की जनसमस्याओं को सुनने के बाद केंद्री बित राजय मंत्री अनराक ठाको ने ये बात कही वहीं अनराक ठाको ने हमीरपुर उना रेलबे लाइन पर हो रही देरी पर कहा कि रेल बे विभाग और राज्य सरकार के बीच बात है और कुछ मुद्दों पर चर्चा कर उनके हल निकालने के बाद ही रेल लाइन पर आगे बढ़ा जाएगा करोना बैक्सीन पर विपक्ष की टिपनियों पर अनराख ठाको ने कहा कि करोना बैक्सीन पर कुछ लोग राजनिती कर रहे हैं लेकिन पियम मोदी के द्वारा लोगों को सुरक्षित करने के लिए करोना बैक्सीनेशन शुरू किया गया है उन्होंने कहा कि PM मोदी का अबार जताना चाहिए क्योंकि दो-दो वैक्सीन की प्रोडक्शन के साथ वैक्सीन अभ्यान भी शुरू कर दिया है जिसे देश की करोडो जनता को राहत मिली है देखे कुछ लोगों का काम राजनीती है लेकिन मोदी जी न राष्टनीती को प्रात्मिक्ता दी है और यही कारण है कि देश भर के राजियों को और लोगों को साथ में लेकर जब चले तो दुनिया भर में 138 क्रोड का देश ये भारत यहां पर मृत्युदर सबसे कम जिन द दूसरा हमें धन्यवाद करना चाहिए अपने सैंटिस्ट का अपने रेगलेटरी बॉडिस का अपने परधान मंतरी जी का कि जिन भारत में एक नहीं दो-दो वैक्सिन यानिके टीके का यहां पर जो प्रडक्शन भी शुरू हुई यहां निर्मान भी हो रहा है और जब ए निर्मान भी तीयो के डॉक्टर पॉल ने खुद को लगवाया एम्स के ही पहले डॉक्टरों ने इसके पहले चरणों में जब इस पर शोध हो रहा था उस समय भी अपने उपर इसको करने का काम किया तो इस तरह से दिखाता है कि यह वैक्सीन पूरी तरह से सुरक्शित भ लगवाना चाहिए ताकि हम लोगों की जान बचा सकें और भारत को दुनिया भर में एक मिसाल के रूप में पेश कर सकें कि हमने करोना में भी जाने बचाई वैक्सीनेशन से भी क्रोडों लोगों को लाप पहुंचाया और इस से हमारी अर्थव्यस्ता भी और मजबूत हो आने बाले बजट में देश के बेपारियों को मोधी सरकार राहत परदान करेगी क्योंकि इससे पहले भी बेपारी पर का ख्याल रखा गया है अनुराक ठाको ने कहा कि GST से लेकर टेक्स में सरकार ने बेपारियों को लाप दिया है और करोना महामारी के दुरान भी इसके अलाबा दो तीन सालों से ब्याज दरें भी घटाई है जो कि बेपारियों के लिए बहुत ही बढ़िया रहा है लापतार ब्याज दरें गिरी हैं जिससे कि उनको लाप मिला है अगर आप देखेंगे घर खरीदने की बनाने की नई तेजी आई है क्योंकि ब्याज दर कम होई और लोग अपना घर भी बनाना चाहते हैं अब GST कोलेक्शन में देखेंगे तो तीन महीने लागातार एक ला बड़े उन सब को 20% additional working capital के रूप में दिया इससे उनको लाप मिला कि पैसे की कमी नहीं आए हमने income tax में TDS और TCS जो हमारे इसको 25% कम किया ताकि लोगों के हातों में पैसा जादा जाए दो लाग करोड के लगबग हमने लोगों को income tax का refund वापिस किया जिससे लोगों के हात तुमें पैसा जादा और यही कारण है कि वेपारी को दिक्कत कम आई आई जिरूर लेकिन कम आई लेकिन उसका लाप यह मिला कि उनके वेपार भी चले बंद नहीं हुए और ज्यादा रोजगार भी मिलने शुरू हुए